नमस्कार दोस्तों, हमारे शरीर में कुछ हिस्सों में चर्बी सबसे ज्यादा जमी होती है और जल्दी कम होने का नाम ही नहीं लेती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं थाइज एंड Hips के आसपास जमे फैट की। ये फैट बट्स के नीचे और Thighs के साइड में जमा हो जाता है और ये लटकता हुआ फैट ग्लूट्स के रूप में दिखाई देता है, जिसे सेलुलाइट के नाम से जाना जाता है। और आपकी मदद के लिए आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी एक्सरसाइजेस बताने वाले हैं जो Cellulite Fat को कम करने में आपकी मदद करेंगे। लेकिन उससे पहले प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके सबसे पहली एक्सरसाइज है ग्लूट ब्रिज। इस एक्सरसाइज को करने के लिए आप सबसे पहले जमीन पर सीधे लेट जाइए। अब दोनों हाथों को अपने शरीर के दोनों साइड सीधा रखिए और हथेलियों को जमीन से चिपका कर रखिए। अब अपने घुटनों को मोड़ लीजिए और पैरों को जमीन से चिपका कर रखिए, जिसके बाद अपने Hips को ऊपर उठाइए और आपके फेस एंड अपर बॉडी को जमीन से जोड़ कर रखिए, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा। आप इस पोजीशन को 3 से 4 सेकंड्स के लिए होल्ड कीजिए और फिर नॉर्मल पोजीशन में आ जाइए। इस एक्सरसाइज को आप शुरुआत में 10 से 15 बार कर सकते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज है जंपिंग जैक्स। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले आप अपने पैरों को एक साथ और हाथों को बगल में रखते हुए सीधे खड़े हो जाएं। फिर अपने घुटनों को थोड़ा सा मोड़ते हुए और अपने हाथों को ऊपर उठाते हुए ऊपर की ओर कूदें। और हाँ, इस दौरान ध्यान रखिएगा कि आप जैसे ही जंप करेंगे आपको अपने पैरों को कंधों की चौड़ाई तक ले जाना है, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। फिर दूसरे जंप के वक्त आपको अपनी नॉर्मल पोजीशन में आ जाना है। शुरुआत में आप इस कसरत को 50 से 60 बार कीजिए, फिर आप इसके रेप्स को बढ़ाते जाइए। तीसरी कसरत की बात करें तो वो है सुमो स्क्वाट्स। इस कसरत को करने के लिए आप अपने पैरों पर खड़े हो जाइए। पैरों की उंगलियां लगभग 45 डिग्री कोण पर होनी चाहिए। अपने बट बाहर खींचिए और स्क्वाट्स की पोजीशन में आ जाइए, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। और हाँ, नीचे जाने के दौरान आप सांस लें। इस पोजीशन में 2 से 3 सेकंड तक होल्ड कीजिए। सांस छोड़ते हुए वापस ऊपर आइए। दोस्तों, इस एक्सरसाइज को करते हुए आपकी पीठ सीधी रखिएगा, ठीक है? और ये ध्यान दें कि आपके घुटने बाहर की ओर होने चाहिए, सामने नहीं। शुरुआत में आप इस एक्सरसाइज को 10 से 15 बार कर सकते हैं। अगली एक्सरसाइज है लंजीज। इसे करने के लिए आप सबसे पहले जमीन पर सीधे खड़े हो जाइए। अब अपने दोनों पैरों के बीच कुछ इंचेस का गैप रखिए और अपने हाथों को नीचे की ओर सीधा रखिए। अब वीडियो में दिख रहा है उसी तरीके से अपने राइट लेग को आगे करते हुए गैप को मेंटेन कीजिए और अपने शरीर को नीचे की ओर झुकाते हुए राइट लेग के घुटनों को 90 डिग्री तक मोड़िए। साथ में लेफ्ट लेग के घुटने को भी 90 डिग्री तक मोड़िए। फिर आप अपनी नॉर्मल पोजीशन में वापस आ जाइए। इस एक्सरसाइज को करते हुए आप अपने हाथों को आगे की ओर रख सकते हैं। कुछ लंजीज करने के बाद सेम प्रोसेस लेफ्ट लेग से रिपीट कीजिए। शुरुआत में आप दोनों पैरों को आगे रखते हुए 10-10 बार लंजीज कीजिए। पांचवी कसरत है ग्लूट किक बैक्स।
इस कसरत को करने के लिए सबसे पहले अपने कंधों को ढीला छोड़ दीजिए और बिल्कुल कंधों को सीधा रखिए। धीरे धीरे अपनी एड़ी को ऊपर की ओर उठाइए और किक करिए। कुछ सेकंड्स के लिए इस पोजीशन में होल्ड हो जाइए, ठीक है, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है। फिर आप नॉर्मल पोजीशन में आ जाइए। ये सेम प्रोसेस आप दूसरे लेग से रिपीट करिए। शुरुआत में इस कसरत को आप 10 से 15 बार कर सकते हैं, फिर इसे अपनी कैपेसिटी के हिसाब से आप बढ़ा भी सकते हैं। अगली एक्सरसाइज है हाई नीज। इसको करने के लिए आप सबसे पहले सीधे खड़े हो जाइए और अपने ऑल्टरनेटिव यानी कि विपरीत घुटनों को अपनी चेस्ट की हाइट तक लेकर जाइए और इसमें फिर चेंज करते जाइए। बारी बारी से आप एक घुटने को ऊपर लेकर जाइए और एक को नीचे, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। आप इस कसरत को शुरुआत में 30 से 40 बार कीजिए और कुछ समय बाद इसके रेप्स को आप बढ़ा दीजिए। आखिरी एक्सरसाइज की बात करें तो वो है साइड लेग रेज। इसे करने के लिए आप सबसे पहले नीचे एक्सरसाइज मैट पर लेट जाइए और उसके बाद अपनी पूरी बॉडी को लेफ्ट साइड ले लीजिए, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। अब राइट लेग को ऊपर कीजिए और उसे 10 सेकंड्स के लिए होल्ड करके रखें और अब ऐसा ही राइट साइड सोकर लेफ्ट लेग से करें। इस तरीके से आप इस कसरत को शुरुआत में 10 से 15 बार कर सकते हैं। साथ ही ये ध्यान रखिए कि इस कसरत को करते वक्त आप अपनी कोर को एंगेज रखेंगे और अपने पैरों को स्ट्रेट रखेंगे। इसे करते वक्त आपकी Thighs और Hips के सभी मसल्स इंक्लूड होते हैं, जिसकी वजह से वहां का फैट बर्न होने लगता है। तो दोस्तों, ये थी कुछ Exercises जो आपके Cellulite Fat को कम करने में मदद करेंगी। तो आप इन Exercises को अपने वर्कआउट रूटीन में शामिल कीजिए और कुछ ही समय में रिजल्ट्स देखिए। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you very much.